तो हेलो फ्रेंड्स, आपका फिर से बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने चैनल एस एम आई ए पे। दोस्तों आइए इस वीडियो में हम बात कर लेते हैं भारती एयरटेल लिमिटेड कंपनी की, जो कि टेलीकॉम सेक्टर की लार्ज कैप कंपनी है, हमारे देश की बहुत ही बड़ी कंपनी है और आज इस स्टॉक में बहुत ही बढ़िया रैली देखने को मिल गई है। 2.14% की रैली देखने को मिली है और ये जो स्टॉक है 758 रुपीज़ पे क्लोज हुआ है। अब आने वाले टाइम में इसके TARGET क्या रह सकते हैं उसको आज हम डिटेल में डिस्कस करेंगे, इसके बिजनेस प्रॉस्पेक्ट्स भी स्टडी करेंगे। तो एंड तक आप हमारे वीडियो को ध्यान से सुनिएगा, कोई भी पॉइंट मिस मत करिएगा। सबसे पहले यदि आप हमारे चैनल पे फर्स्ट टाइम आए हो तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें और बेल आइकन का बटन जरूर प्रेस करें, इससे आपको हमारे आने वाले वीडियोस का सारे नोटिफिकेशन जो है वो आप तक मिलते रहेंगे। सो आइए आगे बढ़ते हैं। सबसे पहले इसके स्टॉक का डिटेल में एनालिसिस कर लेते हैं। तो आज के दिन क्लियरली इस स्टॉक में बहुत ही बढ़िया बाइंग देखने को मिली है और पॉजिटिव ट्रेंड जो है देखने को मिल गया है। यदि इस स्टॉक की लास्ट फाइव डे की परफॉर्मेंस देखें तो यहाँ पे आपको 2.35% की रैली जो है वो देखने को मिल जाएगी। यदि इस स्टॉक का वन मंथ का पैटर्न देखें तो यहाँ पे भी आपको 9.68% की रैली देखने को मिलेगी। हमारी STOCK MARKET में आपको लास्ट वन मंथ में वॉलेटिलिटी देखने को मिल रही है, डाउन ट्रेंड देखने को मिल रहा है, प्रॉफिट बुकिंग देखने को मिल रही है, लेकिन इस कंपनी के स्टॉक में ऐसा नहीं है। इसमें आपको जो है पॉजिटिव मोमेंटम ही देखने को मिल रहा है। यदि इस स्टॉक का लास्ट सिक्स मंथ का पैटर्न देखें तो यहाँ पे 46.59% के पॉजिटिव रिटर्न्स आपको देखने को मिल जाएंगे। तो क्लियरली लास्ट सिक्स मंथ में इसने अपने इन्वेस्टर्स को बहुत ही बढ़िया रिटर्न्स बना के दे दिए हैं। और यदि ईयर टिल डेट का डाटा देखें तो यहाँ पे नियरली 50% के अराउंड रिटर्न्स जो हैं वो आपको देखने को मिल जाएंगे। आइए अब हम इसका वन ईयर का पैटर्न देख लेते हैं। तो यहाँ पे आपको जो है 62.83% के रिटर्न्स देखने को मिलेंगे और ये जो स्टॉक है बहुत ही बढ़िया पॉजिटिव मोमेंटम शो कर रहा है, कंटिन्यूसली पॉजिटिव डायरेक्शन में आपको जो है मोमेंटम शो करता दिख रहा है। यदि इसका लॉन्ग टर्म का डाटा देखें, फाइव ईयर का डाटा देखें तो यहाँ पे 179% के मल्टी बैगर रिटर्न्स आपको देखने को मिलेंगे। ऐसा नहीं है कि इसने लीनियरली रिटर्न्स बनाए हैं, इसमें भी आपको अप्स एंड डाउन देखने को मिल जाएंगे, लेकिन ओवरऑल इसका जो ट्रेंड है बहुत ही पॉजिटिव है, बहुत ही बुलिश है और ये जो स्टॉक है कंटिन्यूसली पॉजिटिव डायरेक्शन में मूव करता जा रहा है। करेक्शंस के बाद बहुत ही बढ़िया रिकवरी भी शो करता है। और यदि ऑल टाइम डाटा देखें तो यहाँ पे भी आपको मल्टी बैगर रिटर्न्स देखने को मिलेंगे। Thirty seven hundred eighty five percent के जो है रिटर्न्स नियरली आपको देखने को इस स्टॉक में मिल जाएंगे। तो इसके चार्ट पैटर्न में भी बहुत ही बढ़िया पॉजिटिव ट्रेंड देखने को मिल जाएगा। तो आइए आगे बढ़ते हैं, इस कंपनी की जो लेटेस्ट न्यूज़ है वो देख लेते हैं। तो आज इस स्टॉक में क्यों इतनी तेज़ी देखने को मिली है तो आप देख सकते हो, BHARTI AIRTEL shares jump nearly four percent after the tariff hike announcement. तो आप देख सकते हो इस कंपनी ने अपनी टैरिफ्स को जो इंक्रीज करने का डिसीजन लिया है, 4% इस कंपनी के शेयर में आज जंप देखने को मिल गया है।
क्योंकि ये जो कंपनी है अपनी टैरिफ्स जो है वो हाइक करने जा रही है, अपनी जो है इसने बहुत ही बड़ा डिसीजन लिया हुआ है, इसी के कारण ही इस स्टॉक में आपको जो है वो तेज़ी देखने को मिल रही है। बहुत ही बढ़िया पॉजिटिव ट्रेंड देखने को मिल गया है। आज की एक और न्यूज़ चेक करें तो मोतीलाल ओसवाल इस पे बहुत ही बुलिश हैं, बहुत ही पॉजिटिव हैं and they are giving a target price of rupees nine hundred and twenty on the Bharti Airtel with a buy call. तो आइए इस न्यूज़ को डिटेल में स्टडी कर लेते हैं कि जो मोतीलाल ओसवाल है इस पे क्यों बुलिश हैं। According to the Motilal Oswal research report, the effective tariff hike of nearly 20% in the prepaid plans is expected to contribute incremental revenue EBITDA of I Indian rupees that is 103 billion oblique, uh, 72 billion, thereby driving 13% consolidated EBITDA growth on quarter two financial year 22 annualized basis. तो यहाँ पे आप देख सकते हो क्योंकि ये जो कंपनी है ट्री फाइव कर रही है तो प्री पेड प्लान्स की जो है ट्री फाइव्स की है इसने, तो इसलिए इस कंपनी के जो नंबर्स हैं they are going to improve on a quarter on quarter basis. तो इस कंपनी के एबिटा में और इस कंपनी के रेवेन्यू में आपको बहुत ही बढ़िया ग्रोथ देखने को मिल सकती है in the half year financial year 22। To improve the cash flow in the industry, other large players are expected to follow the suit in the immediate future. तो आने वाले टाइम में भी इसका जो अदर कंपटीटर्स हैं वो भी जो है टैरिफ हाइक्स कर सकते हैं, वो भी जो है जो एक्सपेंसेस हैं वो भी जो टैरिफ्स हैं उनको इंक्रीज कर सकते हैं, ऐसा मानना है मोतीलाल ओसवाल का। The Bharti's lower churn, strong network capabilities leaves room for potentially healthy EBITDA increase in line with the tariff hike in the December 19. जैसे कि इस कंपनी का नेटवर्क बहुत ही स्ट्रॉन्ग है और इस कंपनी की नेटवर्क कैपेबिलिटीज़ बहुत ही स्ट्रॉन्ग है और सिमिलरली ये जो कंपनी है आपको बहुत ही बढ़िया जो है सर्विसेज प्रोवाइड करती है, नेटवर्क प्रोवाइड करती है। तो आने वाले टाइम में ये जो कंपनी है बहुत ही बढ़िया ग्रोथ शो कर सकती है। The significant reduction in the data allowance across the price plans leaves limited possibility for the down trading. तो अब इसमें जो है डाउन ट्रेडिंग की जो पॉसिबिलिटी है बहुत ही कम है। Therefore the according to the Motilal Oswal there is a potential for re-rating in both the Indian and African business on the back of the steady earnings growth. तो इस कंपनी की जो अर्निंग ग्रोथ है बहुत ही स्टेडी है, जैसे कि इस कंपनी के नंबर्स भी आए हैं बहुत ही स्टेडी ग्रोथ शो कर रहे हैं, इंडियन बिजनेस भी ग्रोथ शो कर रहा है और अफ्रीका का जो बिजनेस है उसमें भी बहुत ही बढ़िया ग्रोथ देखने को मिल रही है। Therefore we value the Bharti on the September 23 E basis on based on the technical parameters to the India mobile Africa business, arriving at a SOTB based target price of rupees 920। तो इस कंपनी के जो डिफरेंट सेगमेंट्स हैं, इंडिया का बिजनेस है, अफ्रीका का बिजनेस है, उसको सेपरेटली जल्दी स्प्लिट करके हम इसके TARGET निकाल लें और दोनों को देन हम टोटल करके इसका TARGET निकालें तो वो 920 का निकल कर आ रहा है। Therefore the buy rating has been maintained by the Motilal Oswal.
तो आप देख सकते हो इसके जो क्वार्टर टू के नंबर्स हैं वो भी बहुत ही पॉजिटिव हैं। और आने वाले टाइम में जैसे ही टैरिफ हाइक का इस कंपनी का जो डिसीजन हुआ है, आने वाले टाइम में इस कंपनी के रेवेन्यू में भी आपको ग्रोथ देखने को मिलेगी, इसके प्रॉफिट में भी आपको ग्रोथ देखने को मिलेगी और इस कंपनी के जो मार्जिन है वो भी आने वाले टाइम में आपको इम्प्रूव होते दिखेंगे। इसका मतलब है कि इस कंपनी की जैसे जैसे टैरिफ हाइक्स होगी तो आपको इसकी ऑपरेटिंग परफॉर्मेंस भी इंप्रूव होती दिखेगी, इसकी फाइनेंशियल पैरामीटर्स भी इंप्रूव होंगे। ओवरऑल ये जो कंपनी है बहुत ही बढ़िया ग्रोथ शो करेगी, बिजनेस भी एक्सपेंड करेगी, तो इसके TARGET बहुत ही पॉजिटिव रह सकते हैं, ऐसा कहना है मोतीलाल ओसवाल का। तो इसलिए आप अकॉर्डिंगली इसमें अपनी जो है पोजीशन बना सकते हो। एंड में हम आपको thanks कहेंगे यदि आपने हमारे को टाइम दिया। यदि आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है अभी तक तो आप सब्सक्राइब जरूर करें और बेल आइकन का बटन जरूर प्रेस करें, जहाँ पे हम आपको बहुत ही जेन्युइन आइडियाज़ प्रोवाइड करते हैं। क्योंकि किसी भी कंपनी की जो स्टे स्टॉक की प्राइस होती है वो उस कंपनी के बिजनेस के साथ लिंक होती है। यदि किसी कंपनी का बिजनेस अच्छा परफॉर्म करेगा तो इसका मतलब है कि आपका जो शेयर है, उस कंपनी का जो शेयर है वो भी अच्छा परफॉर्म करेगा। तो ये आपको माइंड में रख के चलना होगा।